Hello everyone, मैं हूं आस्था, वेलकम करती हूं आप सभी का अपने YouTube channel government job genuine notification. 12th pass candidate के लिए न्यू recruitment notification रिलीज हो गया है bssc की तरफ से। ये भले ही बिहार स्टेट की भर्ती है, लेकिन अगर आप बिहार स्टेट से बिलोंग नहीं करते हैं, बाहर के किसी भी राज्य से आप बिलोंग करते हो, अगर आप अप्लाई करना चाहें तो आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। एंड जरूर इसमें अप्लाई कीजिएगा, क्योंकि एक तो ये भर्ती है इंटर लेवल भर्ती है ये। ओके, सो 12th पास कैंडिडेट के लिए ये भर्ती है और इसमें अदर जो स्टेट के कैंडिडेट हैं वो अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन आप रिजर्व कैटेगरीज में आएंगे तो आपको रिलैक्सेशन नहीं मिलेगा, जनरल कैंडिडेट आप माने जाएंगे, जनरल कैटेगरी में आपको अप्लाई करना होगा। 11,000 प्लस यहाँ पर वैकेंसीज आई हुई हैं। तो भर्ती जो अभी notification रिलीज हुआ है ऑफिशियली अनाउंस कर दिया गया और इसके जो एप्लीकेशंस हैं वो आज से ही स्टार्ट हो रहे हैं। 27 सितंबर 2023 से 11th ऑफ नवंबर 2023 तक आप इसमें online apply कर सकेंगे। काफी अच्छी है, अलग-अलग डिपार्टमेंट्स में भर्ती है, इंटर लेवल की भर्ती है। सो अगर आप इसमें एलिजिबल हो और इंटरेस्टेड हो अगर आप, तो आप जरूर इसमें अप्लाई कीजिएगा। कौन-कौन सी पोस्ट रहेंगी, डिपार्टमेंट्स कौन-कौन से हैं, वो हम आगे बा-, बात करेंगे। खैर यहाँ पर अगर हम कैटेगरीज वाइज पोस्ट आप देख लीजिएगा जो ऑफिशियल नोटिस है, यहाँ पर मैं आपको टोटल वैकेंसीज बता रही हूँ। टोटल यहाँ जो वैकेंसीज आई हुई हैं वो ग्यारह हजार छियानवे, ग्यारह हजार छियानवे या अंठानवे वैकेंसीज आई हुई हैं। अगर हम बात करें इसमें एलिजिबिलिटी की, तो 12th पास कैंडिडेट इसके लिए एलिजिबल रहेंगे। इंटर लेवल का भर्ती है ये। सो 12th अगर आपने किया हुआ है आप यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। इंडियन सिटीजन इसमें अप्लाई कर सकते हैं। एंड आपकी जो क्वालिफिकेशन है ये अप्लाई करने की लास्ट डेट जो रहेगी तब से आपकी देखी जाएगी, यानी कट ऑफ डेट रहेगी। और अप्लाई करने की लास्ट डेट है 11 नवंबर। तो आपकी जो क्वालिफिकेशन है इस क्राइटेरिया है, ये आपके अप्लाई करने की लास्ट डेट 11 नवंबर 2023 से काउंट की जाएगी। सॉरी, ये जो क्वालिफिकेशन है ये आपकी लास्ट डेट से काउंट की जाएगी। अगर हम एज क्राइटेरिया की बात करें तो इसमें मिनिमम उम्र आपकी होनी चाहिए 18 साल, मिनिमम एज 18 ईयर होना चाहिए। एंड मैक्सिमम आपकी कैटेगरी के अकॉर्डिंगली अनारक्षित मेल कैंडिडेट के लिए यानी अनरिजर्व्ड मेल कैंडिडेट के लिए 37 ईयर, अनरिजर्व्ड फीमेल कैंडिडेट के लिए 40 year and S C S T male female के लिए 40 year, sorry OBC male female के लिए 40 year and S C S T male female के लिए 42 ईयर। एंड आपकी जो ये एज है वो फर्स्ट ऑफ अगस्त 2023 से काउंट की जाएगी। Cut off date age criteria की है फर्स्ट अगस्त 2023।
लेकिन जो बिहार स्टेट के बाहर के कैंडिडेट हैं और एससी, एसटी या ओबीसी हैं तो उनको यहाँ पर एज रिलैक्सेशन नहीं मिलेगा, वो जनरल कैटेगरी में रखे जाएंगे। यानी आपकी जो एज है, अगर मेल है तो 37 ईयर अदर स्टेट से अगर आप बिलोंग करते हैं, एंड अगर आप फीमेल हैं तो 40 ईयर अपर एज लिमिट रहेगी। नेक्स्ट हम देखेंगे एप्लीकेशन फीस। तो सामान्य वर्ग, पिछड़ा वर्ग, अत्यंत पिछड़ा वर्ग के जो मेल कैंडिडेट होंगे उनके लिए 540 रुपए रहेगी। अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति जो बिहार स्टेट के मूल निवासी हैं उनके लिए 135 रुपए रहेगी। एंड सभी पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट इनके लिए 135 रुपए रहेगी। एंड सभी श्रेणी की फीमेल कैंडिडेट जो कि बिहार स्टेट से बिलोंग करती हैं, स्थायी निवासी हैं, उनके लिए भी 135 रुपए एप्लीकेशन फीस रहेगी। अब बिहार स्टेट के बाहर के जितने भी कैंडिडेट हैं, किसी भी कैटेगरी से बिलोंग करते हो, मेल हो फीमेल हो, सभी के लिए 540 रुपए एप्लीकेशन फीस पे करनी होगी। सिलेक्शन प्रोसीजर में दो एग्जामिनेशन होंगे, pre examination and mains examination. Pre examination आपका जो सबसे पहले होगा, इसमें सामान्य अध्ययन, सामान्य विज्ञान एवं गणित और मानसिक क्षमता से क्वेश्चन किए जाएंगे। 150 क्वेश्चंस रहेंगे, प्रश्न रहेंगे, एमसीक्यूज टाइप्स रहेंगे, ठीक है। माइनस मार्किंग भी रहेगी, 1 मार्क माइनस किया जाएगा अगर आप रॉन्ग आंसर देते हैं, और सही आंसर होने पर 4 मार्क आपको, एक क्वेश्चन का 4 मार्क आपको दिया जाएगा। 2 घंटे 15 मिनट की टाइमिंग इसमें रहेगी। हिंदी और इंग्लिश जिसमें भी आप चाहें उस मीडियम में आप अपना ये एग्जाम दे सकते हैं। प्री एग्जाम में जो क्वालिफाई होंगे 5 गुना कैंडिडेट को मेंस एग्जाम के लिए कॉल किया जाएगा एंड मेंस एग्जाम के लिए अलग से आपको इन्फॉर्म किया जाएगा, नोटिफाई किया जाएगा। ओके, सो यहाँ पर आपके 27 सितंबर यानी आज से ऑनलाइन एप्लीकेशन स्टार्ट हो रहे हैं। 11 नवंबर तक आप इसमें अप्लाई कर सकेंगे अगर आप 12th पास आउट हैं। और हाँ, यहाँ पर जो पोस्ट है उसमें किसी किसी में टाइपिंग भी रिक्वायर्ड है और कहीं पर टाइपिंग रिक्वायर्ड नहीं है। अगर आप कहेंगे तो मैं अलग से वीडियो अपलोड कर दूंगी जिसमें typing and non typing post कौन-कौन सी हैं सभी आपको क्लियर कर दूंगी। सो आप ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट कीजिए तो मैं आज शाम तक आपको इस पर वीडियो अपलोड कर दूंगी। Typing and non typing post कौन-कौन सी हैं जिनके लिए जिन्होंने टाइपिंग नहीं किया हुआ है वो नॉन टाइपिंग के लिए अप्लाई कर सकते हैं। ओके, सो आई होप आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो, हेल्पफुल रहा हो। जैसे ही इसके ऑनलाइन एप्लीकेशन स्टार्ट होते हैं, एक्टिव होती है लिंक, आप बी जो बिहार एसएससी यानी BSSC की ऑफिशियल साइट पर जाकर के online apply कर सकेंगे। ऑनलाइन ही आपको अप्लाई करना है, अदर किसी मोड से अप्लाई नहीं करना है। 11 नवंबर 2023 को रात के 12 बजे तक आप इसमें online apply कर सकते हैं। एंड ये वीडियो अगर आपको अच्छा लगा हो, पसंद आया हो तो लाइक एंड शेयर कीजिएगा। इसी तरह की वैकेंसीज के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन के ऑल ऑप्शन को प्रेस कीजिएगा। Thanks for watching.